हमारी कई माओं ने अफचारिक स्रक्षा प्राप्त नहीं की उन्होंने राष्टवाद की किताब नहीं पड़ी थी क्या भगर सुनकी मा ने राष्टवाद की किताब पढ़ कर बेटी को कहा जो दुबने क्या चागे ग्यारा अगस्तों सब ब्यारिस को पटना सची वाले पर भात के तरंगा जंडा को ले जाने वाले जो साथ सहीड थे पहुंग थे नौमी क्लास के चाड़ छातर हम में से जिनके नौमी क्लास के बच्चे हैं स्कूल जाते हैं थे हम रोट क्लास करने के लिए माँ बाप में से साथ जाता है कि बेटा रोट क्लास ठीक से करना है वे नौमी क्लास के चाड़ छातर दसमी क्लास के दो छातर एक ग्यारहमी क्लास का एक छातर था साथो एक से एक जंडा लेते गए विलियम मार्चर नाम का डिस्टिक कलेक्टर था उस देका स्टोठी इसे टेंजट हुए इंपरेलिजर हर मैजस्टी की सरकार के लिए नौमी छात्र का नौमी क्लास का छात्र खत्रा बन गया था वो द्वज खत्रा था वो नौमी क्लास का छात्र नहीं उत्रंगा जंडा नहीं उसके पीछे देश के तबगे 33 करोड लोगों के पाकत थी सातों सात्र सहीद हुए लेकि जंडा नीचे नहीं गया जंडा उस मंदिल पर गया उस सचीवाले पर गया दिस्तिक कलेक्टर की गोली उस जंडे को नीचे छुप नहीं चुपा गया आखे वो तिरंगा अरे अमेरिका का जंडा उनके रोमांस का कारूँ हो सकता है डॉर्मिट बना सकते हैं भारत का तिरंगा खप्रा नहीं कितने माओं ने अपने संतानों को खोया है इसकी सूची तयार भी हो सकती है भरे इतिहास की पुस्तक में एक परिवार तक सिमित है आजादी की लगाई में बिद्वा मा, पिता नित्रही, भाई नवाले और पुत्र जिल्चा मा काती है मेरा बेटा गांधी के रास्ती में पर चारूँ है क्या ऐसे लोगों की सूची तयार हुई है दवित महला उदा देवी जादी से पासी थी अपनी जुवावस्था में लखनों में पीपल के पेर पर सवार होकर अंग्रेज की सेना को रोक दिया, अकेले अंग्रेज की सेना को रोक दिया, गोली खाने के बाद जन नीचे नहीं किर पाई, तो पेर में आग लगाना पड़ा, उनकी सहादत होने के बाद भी कोई अंग्रेज पुलिस उनके सम्विधान में लिख देने से भारत पंथ निर्पेक्ष नहीं हुआ है सम्विधान में तो पाकिस्तान में भी पंथ निर्पेक्ष लिखा था विभाजन के बाद तो जिन्ना में भी पहला भास नहीं दिया था हमें पंथ निर्पेक्षता चाहिए रोपे पेर बबुल का आम कहां से हो खून से सना हुआ हाज दांतों में लगा हुआ खून और वेक्ती पंथ निर्पिक्स्ता की बात ये हिंदुस्तान क्या है मर्द सेंजी आप सुन लेजिए